जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही वैकी यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे England women versus South Africa women के बीच में खेला जाएगा तीसरा टी ट्वेंटी एच का मुकाबला। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपने फाइनल टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूं, अभी जो हम बात करेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। आप चले जाइएगा इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है। अब आइए मैच को लेके बात करते हैं। ऑलरेडी यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की टीम जो है वो सीरीज विन कर चुकी है दो जीरो से, तो यहाँ पे कुछ भी कॉल ले सकती है, अपनी टीम में कुछ भी अनएक्सपेक्टेड चेंज कर सकती है। सेम आप जो है यहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन को लेकर भी मान सकते हो सकते हो कि ऑलरेडी सीरीज हार चुकी है, तो यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड कुछ भी चेंजेस ये भी कर सकती है। ओवरऑल अगर बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेकर तो यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की टीम फेवरेट रहने वाली है और इसके विनिंग चांसेस आपको दिख जाएंगे सेवेंटी परसेंट के आसपास। बात करेंगे साउथ अफ्रीका वुमेन को लेकर तो इसके विनिंग चांसेस आपको यहाँ पे थर्टी परसेंट के आसपास दिखने वाला है। पिच रिपोर्ट को लेकर बात कर ले तो आपको दिखेंगी ये ऐसे पिच जहाँ पे अगर इंग्लैंड वुमेन पहले बल्लेबाजी करती हैं तो बोर्ड पे आप एक सौ चालीस से लेकर एक सौ पचास का टारगेट देख सकते हो। वहीं अगर साउथ अफ्रीका वुमेन पहले बल्लेबाजी करती हैं तो बोर्ड पे आप एक सौ पच्चीस के आसपास का टारगेट देख सकते हो। टॉस का जो है इस मैच में बहुत बड़ा इंपैक्ट रहने वाला है। टॉस के बाद जो है आप जरूर मेरे फाइनल टीम में चेंजेस देख पाओगे, कहाँ पे, टेलीग्राम पे। अब आइए देखते हैं अभी तक जो दो मैच खेले गए हैं वहाँ पे दोनों टीम ने कैसे प्रदर्शन किए हैं। फर्स्ट टी ट्वेंटी में जहाँ पे साउथ अफ्रीका वुमेन पहले बल्लेबाजी किए थे वहाँ लगाए थे बोर्ड पे एक सौ ग्यारह रन, जहाँ ए बॉच अठारह किए हुए थे, एल गुडोल जीरो, सना लूज जीरो, वोलवार्टेड पचपन, एम डुप्री चार, सी ट्रायन नौ रन, फिर यहाँ पे टक्कर नौ की थी, जाप्टा सात, इस्माइल एक, क्लास एक और अयोवांगा खाका जीरो की थी। गेंदबाजी में कैथरीन ब्रंट चार ओवर डाली थी, पंद्रह रन देके चार विकेट ली थी। आई यंग चार ओवर उन्नीस run zero wicket, N Sciver तीन ओवर उन्नीस रन एक विकेट, एक्लिस्टन चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, सारा ग्लेन तीन ओवर अठारह रन एक विकेट, बी एस स्मिथ दो ओवर बारह रन जीरो विकेट। मुझे लगता है यहाँ पे टीम जो है कैथरीन ब्रंट को और एक्लिस्टन को शायद से रेस्ट दे सकती है। अगर यहाँ पे डेथ बॉलिंग को लेकर बात करें तो आपको दिख जाएंगे कैथरीन ब्रंट, फिर आपको दिख जाएंगे एक्लिस्टन, और पिछले मैच में तो भाई साहब इन्होंने सारा ग्लेन को भी डेथ में गेंदबाजी दिया हुआ था। बल्लेबाजी में बात करेंगे डंकले की थी fifty nine, Daniel White zero, B Smith दो रन, सीवियर तेरह, हैदर नेट चौबीस, एमी जोन्स ग्यारह की थी। अगर बात करें इधर गेंदबाजी में तो शबनम इस्माइल तीन ओवर में उनतीस रन दी थी, जीरो विकेट मिला था। मसवता क्लास दो में पच्चीस, अबंगा खाका चार ओवर तेरह रन तीन विकेट, सी ट्रायन तीन में पच्चीस, डी टकर दो ओवर नौ run zero wicket, A Bosch एक ओवर तेरह रन एक विकेट। इधर से डेथ में आपको दिख जाएंगे मोस्ट प्रोबेबली शबनम इस्माइल, अबंगा खाका। कभी कभार आपको डेथ में जो है यहाँ पे दिख सकती है ए बॉस और मसवता क्लास भी।
बात करेंगे मैच नंबर टू को लेकर, जहां पे साउथ अफ्रीका टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे 148 रन, जहां ए बॉस 61 की थी, गुडॉल 42, वोल्वार्डेट 21 रन, सी ट्रायन एक, सुनेलूस एक, मिगन डुप्रीज नौ रन। इसके अलावा टक्कर यहाँ पे एक की थी और जाफ्टा ने एक की रन की थी। अगर बात करें गेंदबाजी में तो ब्रंट चार ओवर डाली थी, चौबीस रन एक विकेट, नटाली स्कीवर तीन ओवर पच्चीस run zero wicket, F Davis तीन ओवर अट्ठाईस रन जीरो विकेट, एक्लिस्टन चार ओवर इक्कीस रन एक विकेट, सारा ग्लेन चार ओवर सत्ताईस रन दो विकेट, बी स्मिथ एक ओवर आठ रन और एल एस कैप्सी एक ओवर दस रन एक विकेट। यहाँ पे अब देखने वाली बात होती है टीम अपने जो playing11 है उसमें क्या बदलाव करती है। बल्लेबाजी की बात कर ले तो डंकली तेईस की थी, डेनियल वाइट उनचालीस, बी स्मिथ दस रन की थी, नटाली सीवर सैंतालीस, एमी जोन्स बीस और यहाँ पे एम बॉचर की थी नौ रन। यहाँ जो विकेट लेने में कामयाब हुई थी वो थी बंगा खाका तीन ओवर दस रन एक विकेट, मसबता क्लास चार ओवर उनचालीस रन एक विकेट, सी ट्रायन चार ओवर अड़तीस रन एक विकेट, टक्कर एक में ग्यारह, ए बॉस तीन ओवर तेईस रन जीरो विकेट, सबनीम इस्माइल चार ओवर अट्ठाईस रन जीरो विकेट। मुझे लगता नहीं playing11 में कोई आपको बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा अगर प्रीवियस मैच बेसिस पे ही दोनों टीम जाए तो। लेकिन अगर चाहे दोनों टीम चाहे कि हाँ भाई टूर्नामेंट का तो रिजल्ट आ ही गया है तो बेंच को ज़्यादा मौका दे, तो वहाँ पे आपको उस कंडीशन में बदलाव देखने को मिल जाते मिल सकते हैं। और मैं चाहूँगा कि दोनों टीम यहाँ पे अपने बेंच को जो है अच्छे खासे यूज करे और उसके बाद आपका जो टीम बनेगा वो थोड़ा और मज़ेदार आपका बन जाएगा। आइए कुछ और स्टेट्स के ऊपर हम ध्यान देते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि प्रॉपर जो पिच रिपोर्ट आपको दिखेगा वो आपको कुछ ऐसा दिख जाएगा। यहाँ आपको दिखने वाला है ओवरऑल आपको दिखेगा बैटिंग फ्रेंडली विकेट, लेकिन यहाँ आप मान के चलो कि इंग्लैंड अगर पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको प्रॉपर बैटिंग विकेट देखने को मिलेगी, अदरवाइज यहाँ पे सामने वाली टीम एक सौ तीस पैंतीस के आसपास सिमट सकती है। फिर यहाँ पे पेसर्स को अच्छा अच्छा खासा मदद मिलता है, लेकिन वोमेन मैच में आप एक बात ध्यान रखना कि स्पिन हमेशा गेम में रहती है। अब नीचे आ जाइए, top players at this venue based on last two years T twenty matches में हैदर नाइट ने पांच मैच खेली है, यहाँ पे तेईस पॉइंट चार का बैटिंग एवरेज है, वन ट्वेंटी सेवन का स्ट्राइक रेट है। नटाली सीवर पांच मैच खेली है, बाईस का बैटिंग एवरेज, वन ट्वेंटी का स्ट्राइक रेट। एमी जोन्स पांच मैच खेली है, इक्कीस पॉइंट छः का इनका जो है वो बैटिंग एवरेज है, वन थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन का इनका स्ट्राइक रेट है। गेंदबाजी में सारा ग्लेन यहाँ पे बहुत ज़्यादा कामयाब रही है। सारा ग्लेन ने यहाँ पे खेली है चार मैच, अप्रोक्सीमेट पर मैच में आप मान के चलो कि दो विकेट ली हुई है और इनका जो इकोनॉमी है पाँच पॉइंट छः जीरो का है। कैथरीन बंट पाँच मैच खेली है, पर मैच में एक पॉइंट दो विकेट जो ली है, उसके अलावा इकोनॉमी चार पॉइंट सात जीरो का है। एक्लिस्टन पाँच मैच खेली है, वन पॉइंट टू विकेट पर मैच के बेसिस पे ली है और पाँच पॉइंट तीन आठ का इनका इकोनॉमी है। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर आपको दिखेगा एक सौ पैंतीस और एवरेज टोटल स्कोर जो है वो आपको दिखने वाला है यहाँ पे वन हंड्रेड नाइनटीन। अगर हम दोनों टीम के प्लेयर्स के लास्ट के तीन या चार या पांच टी ट्वेंटी एज मैच के dream11 पॉइंट्स को लेकर बात करूं तो वहां पे आपको दिखेगा एक्लिस्टन का forty one, seventy two, four, twenty nine, thirty seven, Amy Jones forty three, twenty three, four, eight, fifty seven, Natalie Sciver seventy five, fifty nine, four, fifty two, thirty one, Ayabonga Khaka Forty three one twenty one thirty three thirty seventy six, L Wolvaardt thirty seventy four fourteen five twenty six, Katherine Brunt thirty nine one thirty four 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 fifteen. इसके अलावा Sophia Dunkley thirty six ninety four four fifteen twenty seven, A Bach eighty one forty nine fifty nine seventy two thirty seven. भाई साहब बहुत कंसिस्टेंसी से इन्होंने पॉइंट दिया हुआ है। फिर डेनियल वाइट आपको दिखेंगी sixty five two twenty ninety four fifty five, Sarah Glenn fifty six thirty nine four minus two thirty three, C Tryon thirty fourteen twelve six seventy six. अगर इनका पहले गेंदबाजी है ना तो ट्रायन का रोल जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। उसके अलावा Shabnim Ismail fourteen five seventy one thirty two, Goodall fifty five two sixty seven seventy five two, Masabata Klaas forty one minus one sixteen thirty one और फोर। सुने लूज पहले बल्लेबाजी में आप ट्राई कर सकते हो मिनी जीएल जीएल में thirteen two forty seven four और ट्वेंटी नाइन पॉइंट्स इन्होंने लास्ट के पाँच टी ट्वेंटी एज मैच में दिए हुए हैं। एस जाप्टा पाँच तेरह, मीगन डुप्रीज बहुत बड़ी नाम, लेकिन दोस्तों दिन प्रतिदिन इनका बल्लेबाजी बहुत बुरा होते जा रहा है। इन्होंने जो लास्ट के दो मैच पॉइंट दी है टी ट्वेंटी में वो है fifteen eight, Heather Knight most probably यहाँ मिसेज आउट रहेंगी। फिर बी स्मिथ पंद्रह आठ, एफ डेविस चार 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 सैंतीस, एल एस कैप से ट्वेंटी नाइन, टी चेटी तीस चार बाईस बीस चार, एम बॉचर पंद्रह चार चार पाँच बत्तीस। इसके अलावा Andy Clark sixty six sixty four fifty six, I Young अठारह, Malawa sixty eight thirty one five four seventy four, Tazmin Brits fifteen twenty four twenty two twenty three nine, Marizanne Kapp बारह एक सौ चौबीस बहत्तर, टी सेकवान निन्यानवे अठासी एक सौ पाँच। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेके। विकेट कीपर सेक्शन में बात करूँ आपके लिए बिल्कुल सेफ और शानदार ऑप्शन है एमी जोन्स। बैटिंग में बात कर लेंगे तो आपके लिए अच्छी पिक बन जाएंगी एल वोल्वार्ड्ट, फिर डेनियल वाइट, उसके अलावा सोफिया डंकले, एना बोच, ये चार को आप ट्राई कर लीजिए। एक बात ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ से साउथ अफ्रीका वुमेन की पहले गेंदबाजी आती है तो मैं डेनियल वाइट को ड्रॉप करके हो सकता है किसी एक्स्ट्रा गेंदबाज साउथ अफ्रीका का प्रीफर कर लूँ। इसके अलावा मिनी जीएल जीएल में गुडॉल को ट्राई कीजिएगा। और देखने वाली बात होती है इंग्लैंड वुमेन कितने गेंदबाज के साथ खेलती है। अगर मुझे लगा कि एल एस कैप से आपके लिए ठीक ठाक पिक बन सकती है तो मैं टेलीग्राम पर उसको लेकर अवगत करा, करवा दूंगा। ऑलराउंडर से बात करें तो नटाली सीवर अच्छी पिक बन जाएगी फिलहाल के लिए। इसके अलावा कैथरीन ब्रंट को मैंने लिया हुआ है। साथ में अगर मुझे लगता है कि टीम गेंदबाज शॉर्ट करती है इंग्लैंड वुमेन और वी स्मिथ दो तीन ओवर डाल सकती है तो मैं इसको अपनी टीम में बैक कर सकता हूँ। सी ट्रैन भी आप लोगों के लिए ठीक ठाक पिक बन के सामने आ जाएंगी। इसके अलावा अगर हम बात कर लेंगे बॉलिंग में तो बॉलिंग में मेरे लिए सबसे पहली पिक बनेगी एक्लिस्टन, दूसरी खाका, तीसरी इस्माइल। इसके अलावा मैं यहाँ पे सलाह ग्लेन को बैक करने वाला हूँ। अगर यहाँ पे आई यंग खेलती है तो मैं उसको ले सकता हूँ, क्रॉस खेलती है तो ट्राई कर सकता हूँ। डेविस मिनी जीएल जेल में ट्राई कीजिएगा, स्पेशली तब जब इंग्लैंड वुमेन सेकंड में गेंदबाजी करे। अब फाइनल टीम प्रीव्यू को लेकर बात कर लें तो मैंने विकेट के पीछे एमी जोन्स को लिया हुआ है, बैटिंग में डेनियल वाइट, वोल्वार्ड्ट, ए बॉच और डंकले को लिया हुआ है। ऑलराउंडर से कैथरीन ब्रंट, नटाली स्कीवर को लिया हुआ है। बॉलिंग में एक्लिस्टन, खाका, इस्माइल और सारा ग्लेन को जगह दिया हुआ है। बात आती है कैप्टन वीसी की, तो ये मैं आपको बोलूँगा आप खुद का कॉल लीजिएगा। मैं तो रिकमेंड करूँगा कि ये जो आपको दिख रहा है नहीं क्या है, यहाँ से आप कैप्टन वीसी ले सकते हो। बैट्समैन में आप वोल्वार्ड्ट, ए बॉच और डंकले के ऊपर दो खेलना, तीनों के पास पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। ए बॉच आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट निकाल के दे सकती है। फिलहाल मैंने अपनी टीम में कैप्टनसी दिया हुआ यहाँ से नटाली सीवर को, वीसी मैंने दिया हुआ है सोफी एक्लिस्टन को। अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदलाव आता है तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे दे दूंगा। कुबेरा पे अगर मैं खेलता हूँ तो डियो क्विंटो पिक्स भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा और साथ में एक्सचेंज ट्वेंटी टू का बाय सेल मल्टीबैगर पिक्स अगर मैं वहाँ पे खेला तो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर देने का कोशिश जरूर करूँगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपना कैप्टन बीसी को लेकर आप लोग जरूर बताइएगा। और एक बात हमेशा से ध्यान रखिए, इन सब मैचेज में आप मिनी जीएल जीएल ज़्यादा से ज़्यादा टारगेट कीजिए, कैप्टन सेम रख के बीसी आप रोटेट कीजिए, वो भी स्पेशलिस्ट गेंदबाज को और स्पेशलिस्ट बल्लेबाज को बीसी रोटेशन रोटेशन पॉलिसी में यूज कीजिएगा।